18 जुलाई की रात कैंप परिसर के पिछू टेकड़ी में अज्ञात चोरों ने आतंक मचाते हुए महालक्ष्मी ज्वेलर्स में चोरी की वारदात को अंजाम दिया। महालक्ष्मी ज्वेलर्स से चोरों ने सोना एवं चांदी पर हाथ साफ किया। साथ ही चोरी करते समय चोरों ने शटर तोड़कर सीसीटीवी कैमरे को भी बंद किया और डिवाइस भी अपने साथ चोरी कर ले गए। महालक्ष्मी ज्वेलर्स में अंदाजन पाँच लाख रुपए का माल चोरी हुआ है। उसके बाद इन अज्ञात चोरों ने सामने वाली दुकान साई ज्वेलरी आर्ट में चोरी करनी चाहिए, किंतु ताला ना तोड़ पाने के चलते चोरी नहीं कर सके। ताले को देखने पर साई ज्वेलर्स के संचालक ने दुकान खोलते समय ये बात पर गौर किया कि ताले पर हथौड़ी द्वारा वार किए गए थे। यहां से निकलकर चोरों ने वडाली नाका स्थित गुम्बड़े ज्वेलर्स शॉप में चोरी की कोशिश की। चोरों ने शटर को टामी द्वारा टेढ़ा किया और अंदर लगे चैनल गेट पर तीन तालों में से एक तालों को तोड़ने में कामयाबी हासिल की थी, किंतु शटर पूरी तरीके से नहीं खुल पाया था, जिसके चलते दो लगे हुए ताले चोर तोड़ नहीं पाए और चोर यहां से फरार हो गए। गुमड़े ज्वेलर्स शॉप के बाजू वाली शॉप में लगे सीसीटीवी कैमरे में केवल एक चोर नजर आया और उसके चेहरे पर कपड़ा बना हुआ था। चोर फोर व्हीलर कार से चोरी करने आए थे और चोरी की घटना को अंजाम देकर वहां से फरार हो गए। इस चोरी की घटना की शिकायत फ्रेजरपुरा पुलिस स्टेशन में संचालकों द्वारा दी गई है। पुलिस इस मामले की आगे जांच कर रही है। चोर अब तक पुलिस की गिरफ्त से बाहर है। vcn news के लिए वरिष्ठ प्रतिनिधि शफीक अहमद की ये विशेष रिपोर्ट।